जहारकण में अब मिलने लगी 100 यूनिट मुफ्थ विजली हेमन सरकार ने पूरा किया चुनावी वादा हेमन सरकार ने जहारकण के गरीबों को 100 यूनिट विजली मुफ्थ दिना सुरू कर दिया है जुलाइ से यह सुमीदा लागू कर दी गई है राजे के 32 लाग गरीबों को यह लाइब मिलने लगा है जामुमों ने चुनाओं में इसके लिए वादा किया था लागू कर देखें जन्मेनी हकिकति यह है कि ग्राउंड लेवल पे हम लोग गाउं गाउं जा रहा है और लोगों से सुष्टे हों को लोग कहते हैं कि यह लोग 100 लिए जला रहे हैं लिकुछ तहीं सरकार नहीं चुने कर दिया है यह उपको दिन जमाने करना पर रहा है इसे क्या हो रहा है कि यह पील पीपी जो जरुवत मंग जरीब है उनको इससे काफी रहा है उनके बच्चे पढ़ रहा है उनके यहां बीज़न रही है तो यह सरकार की उपलभी है और चाहे स्वर्जन पेंसन युजना हो चाहे आजनवानी सुष्टा का मामला हो चाहे पर कुरानी से इसन युजना हो हर मोर्चे पर सरकार लोगों के लिए कारी कर रही है और उमीद है कि आगे और भी बेहतर हमारी सरकार कारी करेंए पहले देखे यह जनाने नहीं चल रहा है तो शुदूरवर्ती ग्रामीन चत्रों के लोग प्रखंड में आते अज सरकार की अउपलब्धी है कि गाउं में पदा दिकारी उकरबचारी कैंप लगा रहा है इसे लोगों को काफी रहा था सभी समस्याओं का समधान उनके ही ग कि दरा यहार प्र시면 लेहा है कि आज हुए जो लोग परशान है उनके लिए काड़ सरकार लगातार करने ही कि क